Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 23rd of April 2021. तो गाइज आज है तारीख 23 अप्रैल 2021 और है फ्राइडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहाँ पर जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो और अपनी जितनी क्वेरीज है वो यहाँ पर मुझसे पूछ सकते हो। इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। नाउ बढ़ते हैं आर्टिकल नंबर वन की तरफ। तो काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत ही ज्यादा न्यूज के अंदर है पिछले कुछ दिनों से। बात करी गई है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 के बारे में। तो ये एक इंडेक्स है जिसको प्रोड्यूस किया है आरएसएफ के द्वारा, जो कि फ्रेंच की नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। और इसके अंदर अगर हम लोग बात करें इंडिया की रैंक की, तो इंडिया की रैंक काफी आप कह सकते हो बैड तरीके से परफॉर्म करी है। 180 कंट्रीज में से 142 रैंक है इंडिया की। आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। पहली चीज जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इंडिया की रैंक इस रिपोर्ट में क्या है। दूसरी चीज, ये रिपोर्ट लाई किस लिए जाती है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है। जो भी हमारे जर्नलिस्ट होते हैं, रिपोर्टर्स होते हैं, ठीक है, इनको कितनी फ्रीडम है, ये अच्छे से इंडिपेंडेंटली वर्क कर रहे हैं कंट्री के अंदर या नहीं कर रहे हैं, तो ऐसा इंडिया के अंदर बहुत कम से देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं टॉप की कंट्रीज कौन सी हैं और लास्ट की बॉटम की कंट्रीज कौन सी हैं, जो कि काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, चलो यहाँ पे आप देख पाओगे। पहले तो मैं आपको बता दूं, ये जो इंडेक्स है काफी टाइम पहले से इसको लाया जा रहा है। 2016 में इंडिया की इसके अंदर रैंक थी 133, आप देख पाओगे अभी है 142, यानी कि पहले ज्यादा बेटर था, अब और ज्यादा डाउन हो गई है इंडिया की रैंक। तो ये जो आरएसएफ की रिपोर्ट है, ये आरएसएफ रिपोर्ट ने बताया ये सब सारी चीजें। जो इंडिया है वो दुनिया के अंदर, पूरे दुनिया में मोस्ट डेंजरस कंट्री है जर्नलिस्ट के लिए। मतलब जर्नलिस्ट यहाँ पे खुलकर इंडिपेंडेंटली वर्क नहीं कर पाते, अगर वो कुछ बोलते हैं तो उनको मार दिया जाता है या फिर जेल में डाल दिया जाता है। ऐसी सिचुएशन देखने को मिलती है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये इंडेक्स किसके लिए है। ये इंडेक्स है रिपोर्टर्स के लिए, जर्नलिस्ट के लिए, वो कितना खुलकर काम कर रहे हैं कंट्री के अंदर, क्योंकि यही लोग हैं जो सरकार की सारी सच्चाई दिखाते हैं हम लोगों को। ओके, और उसके बाद अब आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज की तरफ। देखो अब जो ये रैंक है इसमें कितनी टोटल कंट्रीज है, 180 कंट्रीज है, ध्यान रखना। 180 कंट्रीज में से जो टॉप परफॉर्मर है वो है नॉर्वे। ओके, और जो सेकंड परफॉर्मर है वो है फिनलैंड, मतलब कि यहाँ पर जर्नलिस्ट खुलकर काम कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पर ये लोग वर्क भी करते हैं। और उसके बाद थर्ड नंबर पर आता है डेनमार्क। नाउ अगर हम लोग बात करें दूसरी साइड पर बॉटम नंबर पर, यानी कि वन नंबर किसका है? 180 नंबर पर है एरिट्रिया, ये आपको ध्यान रखना है। नौ टॉप के आपको ध्यान रखना है और बॉटम्स के आपको ध्यान रखना है, मिडिल के नहीं पूछे जाते, टॉप और बॉटम के ही पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। उसके बाद अगर हम लोग बात बात करें यहाँ पर 180 तो हमने देख लिया, उसके बाद 179 अगर हम बात करें तो वो है नॉर्थ कोरिया की, और 178 है तुर्कमेनिस्तान की, और 177 है मोस्ट इंपॉर्टेंट चाइना की, ये भी पूछी जा सकती है। तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान रखना है। और इंडिया की रैंक है 142, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज के बारे में ध्यान रखना है, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगेन एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये भी काफी ज्यादा न्यूज के अंदर है। सेकंड आर्टिकल बात करता है आईएसएस के बारे में। ये क्या है? ये है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, जो कि स्पेस में आप लोग देख पाओगे इस तरीके से स्टेशन है। आज के टाइम पर आईएसएस एक है, लेकिन अगर हम लोग बात करें तो रशिया जो है इस न्यूज में बोल रहा है कि रशिया अपना एक खुद का इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है जल्दी से लॉन्च करने वाला है। लगभग टाइम पीरियड बताया गया है 2025 तक। देख पाओगे रशिया स्पेस एजेंसी, रशिया की स्पेस एजेंसी कौन सी है? वो है रोकॉस्मोस। ओके, अभी आपकी मैं आपको बताऊंगा। इसने बोला कि ये अपने खुद का इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन लॉन्च कर देंगे साल 2025 तक। और जो आज के टाइम पर जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, जो कि मैंने ये वाला आपको दिखाया, इसको डेवलप करा था बहुत सारी कंट्रीज ने मिलकर। नाउ इस प्रोग्राम से रशिया विड्रॉ कर लेगा, रशिया बाहर आ जाएगा। चलो मैं आपको दिखाता हूं थोड़ा सा। देखो रशिया के अंदर जो स्पेस एजेंसी है वो है रॉसकॉस्मोस, ठीक है, रॉसकॉस्मोस, ध्यान रखना ये रशिया की स्पेस एजेंसी है। इंडिया की स्पेस एजेंसी कौन सी है? काफी न्यूज में रहती है, इसरो। दूसरी तरफ अगर हम बात करें अमेरिका की स्पेस एजेंसी कौन सी है? बहुत ही ज्यादा पॉपुलर नासा। और जापान की स्पेस एजेंसी बहुत ज्यादा न्यूज के अंदर रहती है, वो कौन सी है? वो है जाक्सा, ठीक है। यहाँ पे आपको इन चीजों के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना। नाउ अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे बात हो रही है रॉसकॉस्मोस के बारे में, ये रशिया की स्पेस एजेंसी है। इसके जो चीफ हैं दिमित्री रोगोजिन, इन्होंने बोला कि जो ये नया इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है इसके ऊपर काम शुरू कर दिया गया है और जल्द ही यहाँ पर ये इस चीज के अंदर सक्सेसफुल भी होने वाले हैं। और जो ये अनाउंसमेंट निकल कर आया है, क्योंकि देखो आज के टाइम पर अगर हम बात करें जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, यानी इधर की साइड की जो भी हमारे यूएस वगैरह हो गया, इनके साइड इनसे काफी ज्यादा टेंशन क्रिएट हो रही हैं रशिया की। और अगर हम लोग देखें टू दी पॉइंट तो रशिया के रिलेशंस यूएसए के साथ अच्छे हैं नहीं। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो व्लादिमीर पुतिन है और दूसरी तरफ जो बाइडन है, इनकी बिल्कुल नहीं निभती है। रशिया और अमेरिका के रिलेशंस आज के टाइम पर सबसे डाउनवर्ड में है, तो उस वो भी एक कारण हो सकता है इसमें। उसके बाद अगर हम लोग बात करें जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, जो भी मैंने आपको दिखाया था ये वाला, तो इसको लॉन्च करा गया है 1998 में। और इसके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज इन्वॉल्व थी? रशिया इन्वॉल्व था, United States of America involve था, Canada, Japan, European space agency जिसको ईएसए बोलते हैं, ये भी इसके अंदर इन्वॉल्व था।
और ये मानव इतिहास का एक सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि आप लोग देख पाओगे, हमने पूरा का पूरा स्पेस स्टेशन लॉन्च कर रखा है अपनारे अंतरिक्ष के अंदर। ओके, और उसके बाद देखो रशिया के जो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर है, ध्यान से सुनना, यहाँ पे बात करी गई है डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर की। तो जो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं यूरी बोरिसोव, इन्होंने बोला कि हाल ही में अभी हुआ क्या है, मॉस्को ने डिसाइड तो किया है कि जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन प्रोग्राम है उससे ये लोग विड्रॉ कर लेंगे और अपना खुद का स्पेस स्टेशन बनाएंगे, लेकिन विड्रॉ करने के बाद अभी भी थोड़ी बहुत इसके अंदर कंफर्मेशन किया जाएगा। दूसरी तरफ अगर हम बात करें, रशिया ने इस महीने एक चीज सेलिब्रेट करी है, वो आपको ध्यान रखना है। रशिया ने सेलिब्रेट किया है सिक्सटीएथ एनिवर्सरी ऑफ यूरी गागरिन। अब ये यूरी गागरिन कौन है? ये फर्स्ट पर्सन थे जो कि ऑर्बिट पे गए थे, ठीक है। तो इनके बारे में ध्यान रखना। इनका पूरा नाम वैसे यूरी अलेक्सेविच गार्गिन है और इनका जन्म हुआ था 9 मार्च 1934 में, डेथ हो गई थी 27 मार्च 1968 में। ये एक सोवियत पायलट थे और पहले ह्यूमन बने थे जिन्होंने अपनी जर्नी करी थी आउटर स्पेस के अंदर। ओके, तो यहाँ पे उस वजह से ये न्यूज के अंदर है। तो इनकी सिक्सटीएथ एनिवर्सरी को भी सेलिब्रेट किया गया है हाल ही में रशिया के अंदर। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल, बात करी गई है चाड कंट्री के बारे में। ये भी पिछले तीन दिनों से बहुत ज्यादा न्यूज के अंदर है, तो डिस्कस करेंगे इसकी लोकेशन, एवरीथिंग जो कि हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो देखो मैं आपको बताऊं कि जो चाड है उसके प्रेसिडेंट हुआ करते थे जिनका नाम है इड्रिस डेबी इटनो। अब इनकी हो गई है डेथ, तो उसी वजह से न्यूज के अंदर है। और डेथ होने के बाद जो इनके सन है, इनके बेटे, उन्होंने ये शासन संभाला है। तो डिस्कस करेंगे चाड के प्रेसिडेंट इद्रिस डेबी इत्नो, इनकी डेथ हुई है। और देखो डेथ कैसे हुई है, बैटल चल रही थी, ठीक है। अगर हम लोग बात करें युद्ध चल रहा था तो उसके अंदर, और अगर हम लोग बात करें जो ये प्रेसिडेंट हैं ये पिछले तीस साल से यहाँ पर पावर में रह चुके हैं। अब फाइनली जाकर अगर हम बात करें, अगर सरकार हटी भी है वहां से, तो उनकी डेथ के बाद ही यहाँ पर ये हटे हैं। ओके, चलो उनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे सबसे पहले ये इधर आप इंडिया का मैप देख पाओगे और इंडिया के मैप के कंपैरिजन में ये सदर्न वो सॉरी अफ्रीकन नेशंस हो गए और अफ्रीका में यहाँ पर ये है चाड कंट्री। आई होप आप लोग को ये लोकेशन अच्छे से क्लियर हो गई है। और ये है चाड का फ्लैग, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इनके बारे में तो इड्रिस डेबी इत्नो जिनकी डेथ हुई है, इनका जन्म हुआ था 1952 में और डेथ हुई है अभी साल 2021 में। ये एक चैडियन पॉलिटिशियन और मिलिट्री ऑफिसर रह चुके हैं और साथ ही साथ प्रेसिडेंट हैं ये लगभग चाड के। कहाँ से 1999 में प्रेसिडेंट बने थे और अभी डेथ हुई है तब तक ये प्रेसिडेंट ही थे। इनको मार दिया गया है अप्रैल 2021 के अंदर, जब एक जंग चल रही थी किसके साथ, रेबल्स के साथ, उसी जंग में इनकी हत्या कर दी गई है।
उसके बाद यहाँ पे मुद्दा यह है कि अब जब ये शासन छूटा तो अब ये शासन कुर्सी कौन संभालेगा वहां की, तो बोला ये जा रहा है जो उनके बेटे हैं, सन है उनके, उनका नाम है महातम इतरिस डेबी। देखिए यहाँ यहाँ पे आप देख पाओगे महातम इतरिस डेबी, ये सन है लेट प्रेसिडेंट के। तो ये अब यहाँ पर ये शासन संभालने वाले हैं, गवर्नमेंट कंट्रोल करने वाले हैं। चलो अब अच्छे से हम लोग मैप में देखेंगे, ये देख पाओगे ये है पूरे वर्ल्ड का मैप, और पूरे वर्ल्ड के मैप में यहाँ पर है इंडिया। हमें इंडिया को देखना है सबसे पहले। इंडिया के कंपैरिजन में अगर हम लोग बात करें, ये हो गया अफ्रीकन नेशंस पूरे के पूरे। इधर चलोगे ये हो गया साउथ अमेरिका, ठीक है, जहाँ पे ब्राजील वगैरह आपको देखने को मिलेगा। और ऊपर आप साइड में जाओगे तो यहाँ पे हमारा यूएसए हो गया, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। ऊपर जाओगे यहाँ पे आर्कटिक सर्किल हो गया, आर्कटिक के नीचे आता है एंटार्क्टिक, ठीक है, इसके बारे में ध्यान रखना। और उसके बाद अगर हम लोग बात करें यहाँ पे इंडो पैसिफिक की, काफी ज्यादा न्यूज के अंदर होता है। ये इंडियन ओशियन है इधर भारत के नीचे, और इधर ये पैसिफिक ओशियन है, और ये वाला रीजन इंडो पैसिफिक वाला कहलाता है, ठीक है। ये काफी सारी चीजें न्यूज के अंदर रहती हैं जो कि मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। नाउ अब हम लोग बात करें चाड की, तो चाड यहाँ पर साउथ अफ्रीकन नेशंस के अंदर मिल जाता है। अब अगर हम लोग बात करें थोड़ा सा जूम करके, तो चाड की कौन कौन सी नेबरिंग कंट्रीज हैं। सबसे पहले चाड के आप कह सकते हो उसकी जो कैपिटल है और सबसे बड़ा शहर है वो है एनजमेना। और उसके बाद नेबरिंग कंट्रीज की बात करें तो इधर पड़ जाएगा सूडान, नीचे दारफुर है, ऊपर लीबिया है, इधर नाइजर है, इधर नाइजीरिया, नीचे कैमरून और इधर सी ए आर, ठीक है। तो ये इसकी आसपास की कंट्रीज हैं, नेबरिंग कंट्रीज हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो लेक चाड है ये काफी ज्यादा पॉपुलर है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो चाड कंट्री है ये, और इस ये जो लेक है, जो झील है, इसी झील के ऊपर इस पूरे कंट्री का नाम पड़ा है। क्यों? क्योंकि ये जो चाड झील है ये अफ्रीका के अंदर सेकेंड लार्जेस्ट सबसे बड़ा वेटलैंड है। ओके, आई होप आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर हो गई हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बात करी गई है B O A O, Boao forum Asia के बारे में। तो अभी हाल ही में ये एक फोरम हुआ है। देखो अब यहाँ पे एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा कि देखो ये सारी चीजें, इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि द हिंदू में काफी दिन पहले आई हैं, हमने स्किप भी किया है। तो मैं क्या करता हूँ कि देखो द हिंदू हमने अगर पढ़ भी लिया है, कोई चीज स्किप हो गई है तो वो आपको इस वीडियो में मिल जाती है, तो इस वीडियो को जरूर देखा करो। और इन दोनों वीडियो को आप लोग कवर करते हुए चल रहे हो तो सारे करंट अफेयर आपके डिटेल में कवर हो रहे हैं। नाउ यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, देखो अभी हुआ क्या है, बाओ फोरम ये जो देखने को मिला है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, एक सेकंड गाइस, सॉरी, हाँ अब यहाँ पे आते हैं, बस सही है। यहाँ पे आप देख पाओगे बाओ फोरम, ये चाइना के प्रेसिडेंट हैं जी जिनपिंग, इन्होंने इस फोरम के अंदर बोला है। अभी देखो हाल ही में ये फोरम देखने को मिला है। नाउ इस फोरम में बोला गया शी जिनपिंग के द्वारा जो ग्लोबल रूल्स हैं, दुनिया भर में जो रूल्स हैं वो इम्पोज नहीं किए जा सकते किसी एक कंट्री के द्वारा या फिर किस कुछ कंट्रीज के साथ मिलकर। तो मतलब एक तरीके से टारगेट कर रहे हैं कंट्रीज को, तो इनके द्वारा ये सारी मुद्दे उठाए गए। नाउ चाइना ने ऐसा बोला क्यों? क्योंकि भाई चाइना के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, बाओ फोरम चाइना के अंदर होता है। चलो बाओ के बारे में अब हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है, बी ओ ए ओ के बारे में डिस्कस करेंगे। ये आपके यूपीएससी के और चाहे वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो देखो ये है क्या बेसिकली, इसके बारे में जानना काफी इंपॉर्टेंट है। इसका हेडक्वार्टर है चाइना के अंदर, पहली चीज जो कि याद रखनी है। ये जो बाओ फोरम फॉर एशिया है ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर 29 मेंबर स्टेट्स हैं। नाउ आप कह सकते हो ये एनुअल कॉन्फ्रेंस हर साल देखने को मिलती है, यानी कि हर साल में एक कॉन्फ्रेंस होती है यहाँ, और कहाँ पे होती है? बाओ, ये चाइना के अंदर है। चाइना के अंदर एक हेनान प्रोविंस है, उसी जगह पर ये बाओ देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये जो है कॉन्फ्रेंस हुई है और इसका मेन मिशन ये है कि जो आपस में जो कंट्रीज हैं, जो भी इसमें मेंबर स्टेट्स हैं, उनके बीच में एक इकोनॉमिक इंटीग्रेशन बना रहे, ठीक है, और साथ ही साथ जो डेवलपमेंट है, विकास करें आपस में मिलकर, पॉजिटिव एनर्जीज को शेयर करें और आपस में मिलकर काम करते रहें इस एशिया वाले रीजन में। ओके, नाउ अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज आती है स्टैटिक पार्ट से जो कि आपसे पूछा जा सकता है, वो है पहला कॉन्फ्रेंस बी एफ ए का कहाँ हुआ था? ये हुआ था फरवरी 26-27 को हुआ था साल 2001 में, ये जरूर याद रखना। और हुआ था बाओ के अंदर जो कि हेनान प्रोविंस है, यानी चाइना के अंदर एक प्रोविंस है, एक स्टेट है आप कह सकते हो हेनान, वहां पर ये देखने को मिलेगा, वहीं पर ये कॉन्फ्रेंस हुआ था। अब यहाँ पे जो ये फोरम है, कभी-कभी हम लोग इसको एशियन दावोस भी बोलते हैं, तो याद रखना है दावोस के अंदर जहां पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है दावोस होस्ट करता है। दावोस क्या है बेसिकली एक टाउन है स्विट्जरलैंड के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम लोग कभी-कभी एशियन दावोस भी बोलते हैं, तो आपको इसके बारे में भी याद रखना है। कहाँ पे होता है मैंने आपको बता दिया, चाइना के अंदर होता है और इसका जो मेन सेक्रेटेरिएट है वो है बीजिंग के अंदर, ओके, यानी चाइना के अंदर। अगेन आते हैं नेक्स्ट एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बैंगलोर के अंदर हुआ है एक डेवलपमेंट, चलाई गई है मेट्रो रेल, चलाई नहीं गई है बेसिकली, अगर हम बात करें एक प्रोजेक्ट लगाने की बात करी गई है मेट्रो रेल की, जो कि फेज टू ए और फेज टू बी के उसमें चलाया जाएगा। और यहाँ पे कोशिश ये रहने वाली है जो भी शहर के अंदर रश देखने को मिलता है उस रश को कम करके क्या करेंगे, इस मेट्रो रेल को चलाएंगे और जो लोग आज के टाइम पर व्हीकल्स वगैरह ज्यादा चला रहे हैं वो मेट्रो रेल का इस्तेमाल करेंगे। ये आर्टिकल आपके वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, डायरेक्टली पूछा जा सकता है। नाउ चलो मैं आपको बता दूं, जो यूनियन कैबिनेट है उसने इस पूरे प्रोजेक्ट को अप्रूव किया है, बेंगलोर बैंगलोर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट को। ये फेज टू ए और फेज टू बी में चलने वाला है। फेज टू ए में क्या होगा, सेंट्रल सिल्क बोर्ड जंक्शन से लेकर के आर पुरम तक चलेगा। फेज टू बी में के आर पुरम से लेकर एयरपोर्ट वाया हेबल जंक्शन तक चलेगा। कहां से कहां तक चल रहा है इसको याद मत रखो, सिर्फ याद रखना बेंगलोर के अंदर एक डेवलपमेंट हो रहा है।
लेंथ कितनी है इसकी पूरी? लेंथ है 58.19 किलोमीटर की और जो कॉस्ट है पूरी वो है लगभग लगेगी इसके अंदर कंप्लीशन वो है 14,788.101 करोड़ रुपए। ओके, हाँ एक चीज और यहाँ पे मैं आपको लोकेशन भी दिखा देता हूँ साथ ही साथ। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये है इंडिया का मैप और इंडिया के मैप में ये वाला रीजन है बैंगलोर का, ये जूम करके मैप को दिखा दिया गया है, यहाँ पे आप लोग मिल जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग बात करें इस प्रोजेक्ट के बारे में तो ये जो प्रोजेक्ट है इसको स्ट्रीमलाइन कर रही है अर्बन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम और एक तरीके से देखो जो शहर है वो काफी तेजी से डेवलप हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत तेजी से बन रहा है। तो एक तरफ भीड़ भीड़ बहुत ज्यादा देखने को मिलती है, ट्रैफिक देखने को मिलता है, हर लोगों के पास पर्सनल व्हीकल है, तो एक बहुत बड़ा यहाँ पर काम करेगा ये, जिससे कि जो भीड़ भाड़ है वो कम होगी, इस मेट्रो रेल को चलाया जाएगा तो काफी हद तक लोग हैं अपने पर्सनल व्हीकल्स का इस्तेमाल कम कर पाएंगे और जो भीड़ भाड़ है ट्रैफिक भी कम होगा और इस रेल मेट्रो रेल का इस्तेमाल किया जाएगा। तो यहाँ पर ये सारी चीजें हैं, आई होप आप लोगों को इसके बारे में क्लियर हुआ है। आते हैं एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है India Bangladesh memorandum of understanding के बारे में। तो इंडिया और बांग्लादेश ने मिलकर एक एमओयू को साइन किया है जिसमें ये आपस में मिलकर कोऑपरेट करेंगे ट्रेड रेमेडियल मेजर्स को। जो व्यापार है, व्यापार के क्षेत्र में ये दोनों ही कंट्रीज आपस में मिलकर काम करने वाली हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बांग्लादेश का एक मैप देखेंगे। बांग्लादेश का यह है मैप और बांग्लादेश से इधर देख पाओगे, इधर है इंडिया, ऊपर है नेपाल, इधर हो गया भूटान और नीचे यहाँ पर है म्यांमार। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका और ढाका के नीचे आप देख पाओगे यहाँ पर है बे ऑफ बंगाल। बहुत सारी नदियां इस बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं। ओके, नाउ अगर हम लोग बात करें जो यूनियन कैबिनेट है, आ, उन्होंने यहाँ पर एक तरीके से एक्स पोस्ट फैक्टो अप्रूवल दिया है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का। और इसमें क्या होगा, जो बांग्लादेश है और जो इंडिया है ये आपस में मिलकर ट्रेड हो गया, टैरिफ कमीशन हो गया, इन सब चीजों में एक फ्रेमवर्क को एस्टेब्लिश करेंगे, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाएंगे, साथ ही साथ मिलकर कोऑपरेट करके चलेंगे, ठीक है, ताकि जो ट्रेड है, व्यापार है, इन दोनों के बीच में और ज्यादा अच्छी तरीके से हो पाए। नाउ अब इस एमओयू को साइन कब किया गया था? वो किया गया था 27 मार्च 2021 में, कहां पर? ढाका के अंदर, जो कि मैंने अभी आपको लोकेशन दिखाया था। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का? वो इसका ऑब्जेक्टिव है ताकि जो कोऑपरेशन है उसको हम बढ़ा सकें। बार बार वही बातें रिपीटेडली बताई गई हैं, दोनों कंट्रीज के बीच में कोऑपरेशन को बढ़ाना, ट्रेड को बढ़ाना, दोनों कंट्रीज आपस में एक्सचेंज करें इंफॉर्मेशन को, ठीक है, सेफ गार्ड तरीके से जो मेजर्स हैं वो चलते रहें, जो बायलेटरल मतलब इन दोनों कंट्रीज का जो व्यापार है वो हाई लेवल पर हम लोग लेकर चले जाएं। ओके, जो ये बायलेटरल ट्रेडिंग होने वाली है इन दोनों कंट्रीज के बीच में, इसको आप कह सकते हो एक रूल बेस्ड हम लोग तरीके से प्रमोट करने वाले हैं। और बहुत सारी जो अनफेयर ट्रेड होता है, इलीगल तरीके से, अवैध तरीके से ट्रेड देखने को मिलता है, उस ट्रेड को भी रोका जाएगा कहीं ना कहीं।
और इन चीजों से बहुत बड़ा इफेक्ट ये भी पड़ेगा कि इंडिया और बांग्लादेश के जो रिलेशंस हैं वो काफी तेजी से ग्रो होते हुए नजर आने वाले हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं आज के लास्ट आर्टिकल की तरफ। अगेन एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ बात करी गई है वर्ल्ड अर्थ डे के बारे में। अगेन वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और यूपीएससी भी इस टाइप के क्वेश्चंस पूछ लेता है रिलेटेड टू द थीम, यानी कि कोई भी दिन है तो उसका थीम पूछा जा सकता है। लेकिन यहाँ पे हम लोग बात करें तो जो ये वर्ल्ड अर्थ डे है इसको सेलिब्रेट किया जाता है 22 अप्रैल को, ठीक है। तो 22 अप्रैल को इसको सेलिब्रेट किया गया है, उसी वजह से ये न्यूज के अंदर है। और इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जो पहला वर्ल्ड अर्थ डे है इसको पहली बार सेलिब्रेट किया गया था 1970s में। तो 1970, सॉरी 70s बोल रहा हूँ, 1970 के बाद से ही हम लोग वर्ल्ड अर्थ डे को सेलिब्रेट कर रहे हैं। कुछ हाईलाइट्स देखेंगे। सबसे पहले 1969 में एक पीस एक्टिविस्ट थे जिनका नाम है जॉन मैकनल। इन्होंने यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट लेकर आए थे और आपको यहाँ पर अब फोकस जो देना है वो इस चीज के ऊपर देना है। वर्ल्ड अर्थ डे 2016 में जो सेलिब्रेट किया गया था उसमें पेरिस एग्रीमेंट को साइन किया गया था बहुत सारी कंट्रीज के द्वारा। पेरिस एग्रीमेंट के बारे में मैं काफी बार पढ़ा चुका हूं सुबह वाली वीडियो में। तो यहाँ पर जो पेरिस एग्रीमेंट है कौन कौन सी कंट्रीज ने साइन किया है? चाइना ने साइन किया है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने साइन किया है और इसके साथ 120 कंट्रीज और हैं जिन्होंने साइन किया है। इंडिया भी इसके अंदर आता है। 2021 में अब ये वापस से बहुत ही ज्यादा न्यूज के अंदर है क्योंकि जो बाइडन ने यहाँ पर इनवाइट किया है सभी लीडर्स को। अगर हम लोग बात करें हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को भी इनवाइट किया गया है इस समिट के अंदर। अब इस समिट में बातचीत ये चलेगी कि किस तरीके से हम लोग अपने क्लाइमेट को, क्लाइमेट चेंज को रोक सकते हैं, क्योंकि आज के टाइम पर बात करते हैं क्लाइमेट चेंज की, तो क्लाइमेट चेंज का मतलब ये है कि जो टेम्परेचर है, जो गर्मी है वो डेली बेसिस पे काफी बढ़ती जा रही है और इसकी काफी इसके पीछे जो रीजंस है वो पोल्यूशन काफी ज्यादा है। तो उन चीजों को रोकने के लिए यहाँ पर एक सबसे बड़ा स्टेप्स उठाया जाता है और उठाया गया था 2016 में पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट। इसमें जो कंट्रीज हैं इन्होंने ये डिसाइड किया था कि हम लोग 2050 तक अपना जो भी कार्बन एमिशन है, जो भी पोल्यूशन है उसको कम कर देंगे, जीरो कर देंगे। लेकिन अभी यहाँ पर बहुत सारा इस चीज से रिलेटेड इशू चल रहा है। अभी एक समिट भी होगी 22 अप्रैल को, ये समिट होनी है, कल हो चुकी है, तो इसके बारे में और भी बातें निकल कर आएंगी, वो हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करते रहेंगे। जैसे जैसे अपडेट आएंगे हम लोग डिस्कस करते रहेंगे। तो इसी के साथ करते हैं इस वीडियो को एंड। जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। आई होप आप लोग को सारे आर्टिकल क्लियर हो गए होंगे। नाउ कोई प्रॉब्लम होती है, कोई क्वेरीज होती हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अगेन बता देता हूं, मैंने टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहां से तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। दूसरी चीज, अगर प्रॉब्लम्स होती हैं तो इंस्टाग्राम का लिंक भी मैंने दे रखा है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर जाकर फॉलो कर लेना और अपनी क्वेरीज पूछ लेना। चलो इसी के साथ करते हैं एंड, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.